हेलो एवरीवन, क्या आप भी Rrb JE के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं? अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए guys. So welcome to the engineers Adda 24/7। मेरा नाम है अभिषेक कौशिक। आज हम बात करने वाले हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत ज़्यादा यूट्यूब पर भी, कमेंट्स में भी, लाइव क्लासेस में भी कि सर आरआरबी के ऊपर वीडियो बना दो, है ना। बहुत बार आपने पूछा कि सर Exam Pattern, Strategy ये सब डिस्कशन कर लो पहले, है ना, उसके बाद आप कुछ और बताना। तो मैं आपके लिए जो आप मोस्ट एक्सपेक्टेड सोच रहे थे कि ये वीडियो जल्दी से जल्दी बना दो सर, मैं लेके आ गया हूँ कि एक्सपेक्टेड नोटिफिकेशन क्या हो सकता है, नॉन टेक का क्या क्या कैसे पोर्शन है वो थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, Exam Pattern क्या है, नॉन टेक में क्या क्या आ रहा है और कैसे आप इसको अच्छा कर सकते हो, और जैसे ही नोटिफिकेशन आता है क्या एक महीने के अंदर अंदर तैयारी हो पाएगी, क्योंकि नोटिफिकेशन के अंदर अंदर एक महीने के पेपर हो जाएगा, टीयर वन सीबीटी वन जो हम बात कर रहे हैं, ठीक है। क्या ऐसा पॉसिबल है, मतलब हम ऐसा कर सकते हैं या हमें अभी से मेहनत करनी पड़ेगी, ये भी डिस्कशन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा बता देता हूं आपको, जो भी आप यहाँ प्रैक्टिस करते हो डेली लाइव क्लासेस में यूट्यूब पर, उसके लिए आपको ऐप को डाउनलोड करना जरूरी है, क्योंकि वहां जाके आप ज्यादा प्रैक्टिस कर दोगे। यहाँ कॉन्सेप्ट सीख लिया आपने, लेकिन इसकी प्रैक्टिस जरूरी है। वो प्रैक्टिस का आप कहाँ से सीखोगे? डेली सेक्शन में जाके डेली क्विजेस का एक सेक्शन आता है जो कि एप्लीकेशन पे है, तो ऐप को डाउनलोड करना जरूरी है। इस वजह से जो लिंक है एप्लीकेशन का डाउनलोड करने का वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डलवा दिया है, उस पर जाके आप क्लिक करके और ऐप को डाउनलोड कर लो, वो जरूरी है। आइए जानते हैं, अगर मैं बात करूं Rrb JE के लिए तो होपफुली आपको 2023 में नोटिफिकेशन दिखाई दे सकता है। मैं बताता हूं एक्सपेक्टेड क्यों हूं कह रहा हूं मैं, क्योंकि 2024 में इलेक्शन, देखो सीधी सी बात है, 2024 में इलेक्शन है, तो सरकार क्या चाहेगी कि 2023 में वो अच्छी खासी वैकेंसी दे दे जिससे 24 में उनको फायदा हो जाए। अक्सर ऐसा होता है, जैसे 19 में भी हमने देखा था कि 2019 में, उससे पहले 2018 में वैकेंसी आई थी भरपूर, है ना। 2024 में इलेक्शन है तो मोस्ट प्रोबेबली आपका 23 के लास्ट में, लास्ट इन द सेंस कि अक्टूबर नवंबर के आसपास आपको नोटिफिकेशन दिखाई दे सकता है। अब बात यह है, अगर वो दिखाई दे गया, अगर नोटिफिकेशन आ गया, तो क्या आप एक महीने के बाद तैयारी करोगे? मेरा तो मानना है कि ऐसा नहीं हो पाएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन आने के बाद आप तैयारी नहीं कर पाओगे, ये कंफर्म है। क्योंकि एडवांस मैथ भी आता है, अर्थमेटिक भी आता है, और क्वेश्चन अच्छे लेवल के पूछे जाते हैं, ईजी नहीं होते, पहली बात तो ये, ठीक है। अगर हम बात करें क्वेश्चन कैसे कैसे आएंगे, जैसे मैथ्स की अगर मैं बात करूं, थर्टी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सौ नंबर का पेपर है, सौ में से तीस परसेंट वेटेज मैथ्स का है, और मैथ्स मतलब एडवांस भी अर्थमेटिक भी, ठीक है, दोनों के दोनों आपके आ रहे हैं। और ये क्या है, ये दोनों बढ़िया लेवल के पूछे जाते हैं आपसे क्वेश्चन, ज्योमेट्री ट्रिग्नोमेट्री अच्छी अच्छी आती है, तीस ही नंबर के होंगे, मतलब एक क्वेश्चन एक नंबर का है। अगर अगली बात करें रीजनिंग की, है ना, यहाँ 25 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और 25 ही नंबर के हैं, और रीजनिंग इजी नहीं है। यहाँ भी मैं बता रहा हूँ क्यों रीजनिंग इजी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एलआर वाला पोर्शन ज्यादा आ जाता है, लॉजिकल रीजनिंग जो होती है ना, statement, assumption, cause and effect, statement, conclusion, वो वाले क्वेश्चन ज्यादा दिखाई देते हैं। एसएससी JE में ऐसा नहीं होता, लेकिन एसएससी JE में बेसिक वर्बल नॉन वर्बल में ही पूरा का पूरा पोर्शन रहता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा एलआर वाले पोर्शन में ज्यादा रखते हैं, स्टेटमेंट वाले मतलब रीड करना पड़ेगा आपको, उसमें एक्यूरेसी थोड़ी सी डाउन डाउन होती है बच्चों की। तीसरा सेक्शन है आपके पास जनरल अवेयरनेस का, उसके पंद्रह क्वेश्चन आपको दिखाई देंगे, पंद्रह ही नंबर के। और जनरल अवेयरनेस में ऐसा नहीं है सिर्फ करंट अफेयर्स है, स्टैटिक और डायनेमिक दोनों पोर्शन इसमें रहेंगे। चौथा सेक्शन है आपके पास जनरल साइंस का। जनरल साइंस में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, ये अलग से सेक्शन रखा गया है। बेसिकली अगर हम बात करें एसएससी JE में, एसएससी JE में पचास नंबर का आता है और पचास के पचास उसमें जनरल साइंस और स्टैटिक और डायनेमिक सारा एक में इंक्लूड होता है, है ना। लेकिन इस वाले में RRB JE में ऐसा नहीं है, जनरल साइंस को अलग से वेटेज दी गई है और वो वेटेज भी अच्छी खासी है जो कि तीस परसेंट है, जितना मैथ सेक्शन को दिया गया है। अब तीस क्वेश्चन यहाँ, तीस क्वेश्चन यहाँ देखो, है ना, तो साठ परसेंट वेटेज सिर्फ दो सेक्शन से ही रख दिया है, सोचो, और चालीस परसेंट वेटेज दो सेक्शन से है। तो अगर हम बात करेंगे तीस ही नंबर के। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ ये है RRB JE में कि आपको इंडिविजुअल टाइमिंग नहीं मिलती, जैसा बैंकिंग और बाकी एग्जाम्स में आपने देखा भी होगा। यहाँ पे कंपोजिट टाइमिंग है जो कि नाइंटी मिनट है और नाइंटी मिनट में आपको सौ क्वेश्चन टैकल करने हैं, ठीक है। नाइंटी मिनट में आपको सौ क्वेश्चन यहाँ टैकल करने हैं। तो क्वेश्चन मतलब एक मिनट को एक, एक मिनट आपको एक क्वेश्चन को नहीं दे सकते, उससे कम मिनट में आपको करना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। सबसे अच्छी बात मैं बताता हूँ इसमें क्या है कि आपको जो टाइम लगने वाला है वो यहाँ पे और यहाँ पे लगने वाला है, इन दो सेक्शन में टाइमिंग नहीं लगी, मतलब कि कुल मिला के पचपन परसेंट जो वेटेज है आपका वो उसमें आपको टाइमिंग लगने वाली है पूरे के पूरे सेक्शन में, अगर सीबीटी वन की बात कर रहे हैं हम, है ना। और दो ही सेक्शन ये ऐसे हैं जिसमें आपको एक्यूरेसी भी हंड्रेड परसेंट दिखाई देगी, है ना। बाकी आपका जनरल अवेयरनेस, जनरल साइंस वाले में थोड़ी सी एक्यूरेसी डामाडोल ही रहेगी, क्योंकि अगर आपने पढ़ा होगा तो आप लगाओगे या फिर आप रिस्क लोगे, थोड़ा बहुत तुक्का लगाने की कोशिश करोगे कि दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर देते हैं दो में से। बट सबसे अच्छी तरीका यह है कि पचपन परसेंट आपका वो वेटेज है जिसमें आंसर आएगा और आप टिक करोगे तभी आपको दिखाई देंगे चार ऑप्शन में, ठीक है। यहाँ पे आप हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो और हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के सोल्व करने के बाद हंड्रेड परसेंट मार्क्स भी आप गेन कर सकते हो। सबसे अच्छी बात यह है, अगर आपने एक बार कॉन्सेप्ट सीख लिया तो वेल एंड गुड, ठीक है। अब तो Exam Pattern आपको समझ में आ गया होगा, बेसिक बेसिक सा नब्बे मिनट में आपको सौ क्वेश्चन टैकल करने हैं, है ना। अभी थोड़ा सा इस पर मैं सिलेबस दिखा देता हूँ आपको है क्या। मैथमेटिक्स की अगर हम बात करें मैथ्स में, क्योंकि एडवांस पर अर्थमेटिक सारा का सारा दिखाई देगा यहाँ पे, और प्लस डीआई भी इसमें इंक्लूडेड है, है ना, डेटा इंटरप्रिटेशन। नंबर सिस्टम के basic questions, BODMAS, decimal fraction वो रहेंगे रहेंगे आपके। HCF, square root, ratio, proportion, percentage, mensuration, क्योंकि मेंसुरेशन एडवांस का टॉपिक है। Time and work, time speed distance, simple interest, compound interest, ये एक साथ आएंगे। प्रॉफिट लॉस, एल्जेब्रा जो मैंने बताया आपको, ज्योमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री एडवांस का पोर्शन आ गया। एलिमेंट्री स्टैटिक्स के कुछ क्वेश्चंस हो गए, मोड मीडियन वाले वो, है ना, अगर उसमें तो ये आपने फॉर्मूला सीख लिया तो इजीली वे में आप सॉल्व कर लोगे, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होगी स्टैटिक वाले पोर्शन में।
एज कैलकुलेशन वाले आप रेशियो में मान सकते हो, हालांकि कैलेंडर क्लॉक इसको आप यहाँ से हटा भी सकते हो, इसको आप उसमें डाल सकते हो रीजनिंग वाले पोर्शन में, और पाइप एंड सिस्टम आपका अलग हो गया, ठीक है। कुल मिला के वही सिलेबस है जो क्वांट का बेसिक सिलेबस है, बट इसमें एडवांस पोर्शन आ गया है जो कि अलजेब्रा, ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री और मेंसुरेशन, एक दो तीन चार, चार टॉपिक आपके एडवांस के पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये आपने देख लिया कि एडवांस के चार टॉपिक और बाकी पूरा अर्थमेटिक प्लस डीआई वाला सेक्शन, ठीक है, डीआई वाला सेक्शन भी आपको देखने को मिलेगा। तो इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। रीजनिंग में हालांकि मैं बता देता हूँ, रीजनिंग का जो सिलेबस है वो एसएससी JE जितना ही है, प्लस एलआर वाला पोर्शन आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि एलआर के क्वेश्चन थोड़े से यहाँ पे दिखाई देंगे, ठीक है। बेसिक बेसिक आपको ये चीज करनी पड़ेगी। करंट अफेयर्स और जो जनरल साइंस है, जनरल साइंस में तीनों चीजें आपको कवर करनी पड़ेंगी, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। और अगर मैं बात करूं करंट अफेयर्स की, जो कि पंद्रह नंबर का वेटेज रख रहा है, पंद्रह नंबर में आपको थोड़ा सा स्टैटिक पोर्शन तो रीड करना ही करना है, प्लस आपको डायनेमिक पोर्शन मतलब करंट अफेयर्स। लेकिन बस मेरा मानना ये है, जब करंट अफेयर्स पढ़ोगे ना तो आरआरबी के लिए अभी से पढ़ने की जरूरत नहीं है करंट अफेयर्स, है ना, वो एक महीने में कवर हो सकता है क्योंकि वेटेज कम है, इस वजह से कह रहा हूँ, है ना। लेकिन कोई और एग्जाम होता तो आपको डेली डेली कवर करना पड़ता। अभी क्योंकि वेटेज कम है इस वजह से मैं अभी नहीं कह रहा हूँ डायनेमिक पोर्शन यानी कि करंट अफेयर्स को कवर करने के लिए, लेकिन स्टैटिक पोर्शन धीरे धीरे आप खत्म कर सकते हो, ठीक है। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा पूरा का पूरा कैसे आप जाने वाले हो इस एग्जाम के लिए। बस सबसे अच्छी बात यह है कि नोटिफिकेशन आने के बाद तैयारी नहीं होगी, मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ आपके लिए। आप ये सोचोगे कि एक महीने में सब सब कवर हो जाएगा, नहीं होगा गाइस। अभी से धीरे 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 कवर करना स्टार्ट करो सिलेबस को, है ना। अगर आपने अभी से करना स्टार्ट कर दिया होपफुली वो खत्म भी हो जाएगा जब तक नोटिफिकेशन आएगा। और थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, अगर आपको ज्वाइन करना है बैचेस को, है ना, अगर आप चाहते हो कि हाँ सर एक स्ट्रीम लाइन तैयारी हो जाए, एक बिल्कुल स्ट्रेट वे में कि हाँ सामने दिख रहा है लक्ष्य, उसको पाना है, सिंपल सी बात है। एक्स्ट्रा मेरे को बुक सर्च करनी ना पड़े, मेरे को यूट्यूब पे बार बार जाके सर्च ना करना पड़े, मेरे को एक बना बना मटेरियल मिल जाए, मैं उसे पढ़ लूँ और वहां से एग्जाम निकले, तो उसके लिए ज्वाइन कर सकते हो आप कोर्सेज, है ना, क्लासेस को मतलब। तो Adda twenty four seven dot com पे जाके वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जा रही है ये। उसके बाद ऑल कोर्सेज में जाके ए एन जे पे जैसे ही जाओगे ना तो आपको आरआरबी दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो आरआरबी पे आरआरबी इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल तीनों आपको दिखाई दे रहे हैं। तो जो भी आप ब्रांच के हो, जिस भी ब्रांच के हो, उस पर क्लिक कर सकते हो। एक मैं बता रहा हूँ, जैसे सपोज आप सिविल के हो, तो जैसे आप सिविल पे जाओगे और व्यू ऑफर पे जाते हो तो यहाँ नाइन फोर डबल नाइन दिख रहा है। इसको कम करने का तरीका है, जैसे आप कूपन कोड लगाते हो, कूपन कोड लगा देना वाई पाँच सौ सोलह, ठीक है। जैसे वाई पाँच सौ सोलह लगाते हो आप, अप्लाई करते हो, तो अब आपको डिस्काउंट दिख जाता है यहाँ, होपफुली दिखाई दे रहा होगा आपको, ठीक है।
तो इस तरीके से आप क्लासेस में आ सकते हो, आपकी मर्जी है, लेकिन मैं फोर्स नहीं करूंगा। अगर आपको लगता है कि हाँ सर क्लासेस में आके अच्छी तैयारी हो जाएगी तो वेल एंड गुड, क्लासेस में आके आप स्ट्रीमलाइन कर सकते हो अपनी तैयारी को। सात हज़ार तीन सौ चौदह रुपये का डिस्काउंट टू वन एट फोर में आप एनरोल कर सकते हो। वाई पाँच सौ सोलह आपको लगाना है कूपन कोड, जिससे कि आपको क्लासेस में एंट्री मिल सके और डिस्काउंट भी मिल जाएगा साथ में। अब आप ये कहोगे सर ये कोर्स लेना जरूरी है या नहीं, ये भी बता दो, है ना। देखो ये डिपेंड करता है आपके ऊपर, ये मैं आपके ऊपर ही कोर्स, क्योंकि फीस आपको पे करनी है, पैसा आपको देना है, है ना। तो अगर आपको लगता है कि हाँ आप पे कर सकते हो, इतना अफोर्ड कर सकते हो दो हज़ार रुपये, तो आ सकते हो। नहीं पे कर सकते, नहीं अफोर्ड कर सकते, तो आप यूट्यूब पे पढ़ सकते हो, एज सिंपल एज दैट, है ना। सिंपल सी बात है, क्योंकि सिर्फ आ, क्योंकि कंपनी को चलाने के लिए बाकी पीछे कॉस्ट लगती है, वो कॉस्ट को बियर करने के लिए कुछ ना कुछ एक कॉस्ट रखी जाती है किसी भी कोर्सेज की, तो वो है बस ये, ठीक है। तो अगर पे कर सकते हो वेल एंड गुड, नहीं पे कर सकते तो आप यूट्यूब पर डेली पढ़ो मेरे से, है ना, वहाँ हम पढ़ ही रहे हैं डेली, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वहाँ भी सारे डाउट केटर किए जाएंगे, ऐसा नहीं है कि वहाँ डाउट केटर नहीं होते, है ना, चैट में। बस यहाँ ये होता है कि पर्सनली आपको एक विंडो मिल जाती है जहाँ आप मेरे से बात कर सकते हो, पर्सनली चैट कर सकते हो, वो सब हो जाता है। वहाँ यूट्यूब पे वो दिखाई नहीं देता है, बस इतना फर्क है और कुछ भी नहीं, ठीक है। होपफुली ये आपको समझ में आ गया होगा और मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day guys.